हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं लेकर आया हूं आप लोगों के लिए सिर्फ साठ रुपये के अंदर की प्राइस में आने वाले कुछ प्रोडक्ट जो कि काफ़ी ज़्यादा लॉन्जिविटी देते हैं एंड काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साथ आते हैं एंड चीप प्राइस में आपको अवेलेबल हो जाते हैं एंड एकदम अल्कोहल फ्री है, तो आप इनको किसी भी जगह लगा के जा सकते हैं। एंड आपको मैं दिखा दूँ, ये अलमास कंपनी की तरफ से आते हैं एंड एकदम अल्कोहल फ्री है। 6ml roll on में आपको ये मिलते हैं। काफ़ी अच्छी फ्रेगरेंस है सबकी। वन बाय वन सभी के बारे में बात करूँगा इस वीडियो में। सो वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक करिएगा एंड अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए बात करते हैं इन फ्रेगरेंस के बारे में। पहले मैं वन बाय वन आप लोगों को सभी प्रोडक्ट दिखा देता हूँ। ये है गाइस ईरानी ऊद, एक आता है असील। असील इत्र का आपने नाम सुना होगा, काफ़ी सारे लोग यूज़ करते हैं असील इत्र। एंड ये ओपन राजा जो कि है अल की ओपन ब्लैक का कॉपी। एंड ये sweet fragrance sweet heart. And एक आता है गाइस इसमें ब्लैक मस्क, एक ये जन्नतुल फिरदौस। अगर आप लोग इत्र लगाते हैं तो आपको पता होगा जन्नतुल फिरदौस किस टाइप की फ्रेगरेंस है। ये एक्वा वेव एकदम एक्वेटिक टाइप की फ्रेगरेंस है, नाम से पता लगता है। स्पोर्ट्स एंड एक ये रियल प्रोफेसी। मैं सभी प्रोडक्ट आपको पहले दिखा देता हूँ, फिर वन बाय वन की खुशबू के बारे में बात करूँगा। केसर चंदन, अलमास डबल एक्स एंड ये वाइट लंदन है। एंड ये मुखल्लत, जो लोग मीठी खुशबू लगाना पसंद करते हैं उनको पता होगा मुखल्लत क्या इत्र है। And iceberg refreshing and fresh इत्र है, नाम से पता लगता है। ये जॉन मस्क, एक जो जोवन परफ्यूम आता है, जॉन मस्क परफ्यूम, उसका क्लोन है। स्वीट तो मैंने आपको दिखाई दिया। एंड ये बेस्ट, बेस्ट इत्र। एंड ये दाना, दाना भी इत्र का आपने नाम सुना होगा अब अगर आप इत्र लगाते हैं तो। सो गाइस ये सभी प्रोडक्ट थे मैंने आपको दिखा दिए। अब वन बाय वन की फ्रेगरेंस के बारे में बात करते हैं। सो गाइस सबसे पहले बात करते हैं अलमास डबल एक्स फ्रेगरेंस के बारे में। मैं आपको इसकी बोतल दिखा देता हूँ पहले ओपन करके। इस टाइप की इसके अंदर बोतल आती है। एंड गाइस आपको सिर्फ साठ रुपये के अंदर की प्राइस में ही मिल जाते हैं। 6ml आपको ये मिलते हैं। काफ़ी चीप प्राइस है एंड प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। अलमास का डबल एक्स जो फ्रेगरेंस है गाइस, इनको मैंने पर्सनली यूज़ किया है एंड मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग मैं इनकी फ्रेगरेंस आप लोगों को बताऊंगा किस टाइप की आपको इसके अंदर फ्रेगरेंस मिलती है। इसके अंदर गाइस आपको fresh, refreshing and smoky type की फ्रेगरेंस मिलती है जो कि आपको एक परफ्यूम के अंदर मिलती है। तो काफ़ी अच्छा ये परफ्यूम टाइप फ्रेगरेंस है एंड आपको एकदम अल्कोहल फ्री मिलता है जो कि एकदम परफ्यूम जैसी वाइब आपको देता है। सेकंड नंबर पे बात करते हैं गाइस बेस्ट इत्र के बारे में। जो बेस्ट इत्र है गाइस आपको ये काफ़ी ज़्यादा रिफ्रेशिंग, माइल्ड एंड फ्रेश लगता है। फ्लावर वाला फ्रेगरेंस आपको इसके अंदर मिलता है। बोतल में आपको दिखा देता हूँ इसकी किस टाइप की होगी। लगभग सभी बोतल के अंदर जो स्टिकर है सेम जो बार बॉक्स पे, तो मैं सबकी बोतल आपको खोल के नहीं दिखाऊंगा, सबकी सेम बोतल है अंदर से एंड स्टिकर भी लगभग जो बाहर है वही अंदर है।
इसके अंदर आपको लेवेंडर वाली फ्लावर वाली फ्रेगरेंस बहुत अच्छी आती है, काफ़ी अच्छा ही महकता है, थोड़ी शार्प टाइप की फ्रेगरेंस है जो कि बहुत ज़्यादा लोगों को पसंद आती है। एंड गाइस ये आइसबर्ग इत्र है जो कि जो लोग इत्र को शार्प टाइप शार्प टाइप के इत्र पसंद करते हैं, जो कि ठंडी ठंडी फ्रेगरेंस देते हैं एंड काफ़ी ज़्यादा प्रोजेक्ट होते हैं, उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छी फ्रेगरेंस है। स्पेशली आप जिम में यूज़ कर सकते हैं इसको, तो जिम में लगा के जाने के लिए बहुत ही बेहतरीन फ्रेगरेंस है ये। बात करते हैं गाइस मुखल्लत इत्र के बारे में। ये स्पेशली ऐसी फ्रेगरेंस है गाइस जो कि काफ़ी ज़्यादा क्राउड वाले एरिया में चलती है। जैसे अगर आप किसी पार्टी वगैरह में जाते हैं या किसी ऐसे बड़े हॉल में जाते हैं जहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा प्रोजेक्शन चाहिए, उस जगह पे ये फ्रेगरेंस काफ़ी अच्छी महकती है, काफ़ी ज़्यादा मीठी स्वीट एंड शार्प फ्रेगरेंस है, बहुत ज़्यादा अच्छा प्रोजेक्ट करती है, बहुत अच्छा महकती है फ्रेगरेंस। आता है गाइस रियल प्रोफेसी। इसके अंदर गाइस आपको मिलती है हल्की सी लाइट फ्रेगरेंस जो कि काफ़ी ज़्यादा लोगों को लाइट फ्रेगरेंस लगाना पसंद होता है। उनको इसके अंदर स्वीट वनीला एंड सूदिंग वाली फ्रेगरेंस बहुत अच्छी फील होती है। जो लोग स्वीट एंड सूदिंग फ्रेगरेंस लगाना पसंद करते हैं, लाइक क्रीमी टाइप की फ्रेगरेंस, उनको ये डेफिनेटली पसंद आएगी फ्रेगरेंस। गाइस ये केसर चंदन जो कि ट्रेडिशनल जगह पे हम इत्र यूज़ करते हैं, ट्रेडिशनल जगह पे यूज़ करने के लिए बहुत ही अच्छी फ्रेगरेंस है। काफ़ी सारे लोग इसको डेली वेयर में यूज़ करते हैं, जो कि हल्की सी स्वीट चंदन वाली खुशबू जो कि हल्की सी शार्पनेस केसर के साथ आती है, उस टाइप की फ्रेगरेंस लगाने वाले को काफ़ी अच्छी फ्रेगरेंस लगती है, बहुत ही अच्छी खुशबू है। ये गाइस ये वाइट लेंदर आता है जो कि आपको डेली वेयर में यूज़ कर सकते हैं। अगर आप कॉलेज, स्कूल या ऑफिस वगैरह जाते हैं तो बहुत ही अच्छी फ्रेगरेंस है, बहुत ज़्यादा शार्प नहीं है, बहुत ज़्यादा लाइट नहीं है, मीडियम टाइप का ये आपको प्रोजेक्शन देती है, मीडियम टाइप की फ्रेगरेंस है एंड ज़्यादातर इंडोर में चलती है। इसके अंदर आपको mild creamy and vanilla type की फ्रेगरेंस का एहसास होता है जो कि बहुत ज़्यादा लोगों को पसंद आती है। इनका ये स्वीट हार्ट इत्र है एंड थोड़ी सी इसकी फ्रेगरेंस शार्प रहती है, लेकिन आपको काफ़ी अच्छी इसके अंदर पाउडरी एंड सोपी टाइप की फ्रेगरेंस फील होती है एंड धीरे धीरे करके लाइट हो जाती है। ये भी आप डेली वेयर में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आउटडोर में ज़्यादा बेस्ट है इंडोर के मुकाबले, क्योंकि थोड़ी सी शार्प है। एंड गाइस ये स्पोर्ट्स इत्र आता है जो कि आपको एकदम परफ्यूम जैसी फ्रेगरेंस देता है। किसी भी पार्टी वगैरह में आप जाएंगे तो इसको लगा के जा सकते हैं। मीडियम टाइप की फ्रेगरेंस है एंड एकदम परफ्यूम वाला फील देती है आपको। इसकी फ्रेगरेंस मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है गाइस, एकदम ऐसा लगता है जैसे आपने एक परफ्यूम लगा रखा है, बड़ी प्यारी खुशबू है, बहुत ही अच्छी लगती है एंड परफ्यूम जैसा एहसास देती है। लगता ही नहीं कि आपने कोई इत्र लगा रखा है, एकदम परफ्यूम जैसी फील होती है। एंड सभी फ्रेगरेंस इस टाइप की गाइस। ये एक ये जोवन मुश्क जो इत्र आता है गाइस, ये एक परफ्यूम आता है जोवन मस्क जो कि उसका एक क्लोन बनाया है, लेकिन इसके अंदर आपको क्रीमी टाइप की फ्रेगरेंस बहुत कम फील होती है, मस्कीनेस भी काफ़ी कम फील होती है। इसके अंदर आपको थोड़ा सा फ्लोरल नोट मिलता है एंड इसके साथ थोड़ी सी सॉफ्ट भी लगती है, तो अच्छी फ्रेगरेंस है। लाइट फ्रेगरेंस लगाने वाले को डेफिनेटली ये पसंद आएगा।
एक दाना इत्र आता है गाइस, जो कि आपको स्वीट एंड चॉकलेटी फ्रेगरेंस देता है, एकदम चॉकलेट के इत्र की तरह, लेकिन थोड़ी सी इसकी शार्प इतनी ज़्यादा चॉकलेटी फ्रेगरेंस नहीं है। जो चॉकलेट का इत्र आता है उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा शार्पनेस मिलती है, स्वीट फ्रेगरेंस, लेकिन इसमें थोड़ी सी लाइट मिलती है जो कि इसको थोड़ा सा डिफरेंट बनाता है। एंड ये गाइस आता है एक्वा वेव इत्र, जो कि आपको David of cool water fragrance की याद दिलाता है। गर्मियों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट ये फ्रेगरेंस है। इसके अंदर आपको इक्वेटिक एंड फ्रेश टाइप की फ्रेगरेंस मिलती है, बहुत ही दमदार एंड शानदार फ्रेगरेंस लगती है। एंड गाइस ये आता है एक ब्लैक ब्लैक मस्क इत्र, जो कि आपको शार्प फ्रेगरेंस के साथ एकदम पाउडरीनेस वाला फ्रेगरेंस देता है। मस्क जो ब्लैक मस्क आता है उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा पाउडरी फ्रेगरेंस फील होती है आपको, एंड ये बहुत ज़्यादा शार्प है, तो तेज़ फ्रेगरेंस लगाने वाले को डेफिनेटली पसंद आएगा। एंड गाइस ये जन्नतुल फिरदौस इतर है, आप लोगों ने लगाया हुआ, अगर आप लोग इतर पहले से यूज़ करते हैं। इसके अंदर आपको fresh and flowery powdery and थोड़ी पचौली वाली ठंडी ठंडी फ्रेगरेंस फील होती है। एंड गाइस ये आता है असील इत्र, जो कि मेरा फेवरेट है गाइस। असील काफ़ी सारी कंपनियों ने निकाले हुए हैं ब्रांड एंड अल और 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 भी दूसरी कंपनी अल रेहाब, सब में आपको असील इत्र मिलता है। इसके अंदर आपको स्वीटनेस, शार्प सी स्वीटनेस मिलती है, बहुत मीठी और ठंडी सी फ्रेगरेंस का फील होता है, जो कि ट्रेडिशनल जगह पे यूज़ होने के लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट है। एंड किसी भी क्राउड वाले एरिया पे आप इसको लगा के जाएंगे तो बहुत अच्छा महकता है ये। अब बात करते हैं गाइस ओपन राजा इत्र की। ये जो ब्लैक ओपन इत्र आता है गाइस ऑनलाइन का, अगर आपने कभी यूज़ किया हो उस टाइप की आपको इसके अंदर फ्रेगरेंस मिलती है। थोड़ा सा स्मोकीनेस आपको इसके अंदर मिलता है, जो कि बॉयज़ को काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। कॉलेज वगैरह में आप इसको लगा के जा सकते हैं एंड पार्टी वगैरह के लिए बहुत अच्छा है फ्रेगरेंस। स्मोकी फ्रेगरेंस देता है, थोड़ा सा शार्प लगता है स्टार्टिंग में, धीरे धीरे लाइट हो जाता है। गाइस ये आता है ईरानी ऊद, जो कि नमाज़ पढ़ने के लिए, नमाज़ पढ़ने जाने के लिए बहुत ही अच्छी फ्रेगरेंस है। जो भी भाई लोग नमाजी हैं और नमाज़ पढ़ने जाते हैं वो इस फ्रेगरेंस को यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी स्वीट एंड ऊद वाली फ्रेगरेंस मिलती है। थोड़ा सा इसमें वुडी टच आपको इस, इसके अंदर मिलता है। बहुत ही अच्छी फ्रेगरेंस है, बहुत ज़्यादा लाइट नहीं है, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं है। सो गाइस अब बात करते हैं इनकी प्रोजेक्शन के बारे में। ये जो राइट साइड में मेरे रखे हुए हैं गाइस, ये सभी जो फ्रेगरेंस है ये स्ट्रॉन्ग फ्रेगरेंस है। एंड जो बीच में है ये मीडियम फ्रेगरेंस है। मीडियम फ्रेगरेंस में आपको ज़्यादा वैरायटी मिलती है क्योंकि ज़्यादातर लोग मीडियम फ्रेगरेंस लगाना पसंद करते हैं। एंड जो लाइट फ्रेगरेंस है उसमें भी आपको थोड़ी कम वैरायटी मिलेगी क्योंकि लाइट और बहुत ज़्यादा तेज़ फ्रेगरेंस लगाना कम लोग पसंद करते हैं, ज़्यादातर मीडियम फ्रेगरेंस लगाना सभी पसंद करते हैं। एंड मैं भी मीडियम फ्रेगरेंस लगाना ज़्यादा पसंद करता हूँ। पहले मैं आपको दिखा देता हूँ तेज़ स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट करने वाली चारों फ्रेगरेंस, असील मुखल्लत, black musk and sweet heart, ये चारों फ्रेगरेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा आपको प्रोजेक्शन देगी। कम से कम आपको ये तीन से चार घंटे काफ़ी अच्छा ये प्रोजेक्शन दे सकती है। बहुत ही अच्छी ये प्रोजेक्ट करती है। एंड जो लोग तेज़ फ्रेगरेंस लगाना पसंद करते हैं उनके लिए बहुत ही अच्छी फ्रेगरेंस है। स्पेशली पार्टी वियर फ्रेगरेंस टाइप आप इनको कह सकते हैं, क्योंकि किसी भी क्राउड वाले एरिया पे आप जाएंगे तो आपको चाहिए कि आपका फ्रेगरेंस बहुत अच्छा महके और दूर दूर तक महके। तो तेज़ फ्रेगरेंस लगाने वाला जो लोग फ्रेगरेंस यूज़ करते हैं, तेज़ फ्रेगरेंस यूज़ करते हैं और बहुत ज़्यादा महकते हैं, और जो भी लाइट या मीडियम फ्रेगरेंस लगा के आता है उनकी फ्रेगरेंस को भी दबा देते हैं। लेकिन किसी किसी की नाक के अंदर ये फ्रेगरेंस चुभ जाती है, क्योंकि ज़्यादातर तेज़ फ्रेगरेंस लगाने वाले कम होते हैं और इसलिए लोग मीडियम पे शिफ्ट करते हैं ज़्यादातर। सो गाइस, अब बात करते हैं मीडियम फ्रेगरेंस के बारे में। इसके अंदर आपको बहुत सारी वैरायटी मिलेगी, आइसबर्ग, केसर चंदन, ओपन राजा, ईरानी ऊद, almas, double X, hand दाना, एक्वा वेव, स्पोर्ट्स, जन्नतुल फिरदौस एंड जो बेस्ट इत्र है, ये सब आपको मीडियम फ्रेगरेंस में मिलते हैं। इनकी प्रोजेक्शन ना बहुत ज़्यादा लाउड है ना बहुत ज़्यादा लाइट है, तो सभी तरह के लोगों को ये ज़्यादातर चल जाती है फ्रेगरेंस। एंड ये मीडियम फ्रेगरेंस गाइस आपको ईजीली दो से तीन घंटे काफ़ी अच्छा प्रोजेक्शन दे देती है एंड सियाज एंड सेंट्रल भी काफ़ी अच्छी बनाती है। अब बात करते हैं लाइट फ्रेगरेंस में। लाइट जो फ्रेगरेंस आती है उसमें आपको प्रोजेक्शन इतना ज़्यादा नहीं मिलेगा, लेकिन जो हल्की फ्रेगरेंस लगाना पसंद करते हैं और जिनको तेज़ फ्रेगरेंस से सर दर्द या प्रॉब्लम होती है, हेडेक होता है, तो उनके लिए लाइट फ्रेगरेंस बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त रहती है एंड ईजीली आपको एक से डेढ़ घंटे तक अच्छा प्रोजेक्शन देती है, लेकिन थोड़े कम रेंज में, कम एरिया पे ये फैलती है, तो इतना ज़्यादा इनसे प्रोजेक्शन आपको नहीं मिल पाता है। चलिए बात करते हैं इनकी लॉन्जिविटी के बारे में। इसको जो स्ट्रॉन्ग फ्रेगरेंस है चारों, इनके अंदर आपको ईजीली दूसरे दिन तक भी आपके कपड़ों से इनकी खुशबू आ सकती है अगर आप इनको कपड़ों पे लगाते हैं। और आपको मैं बता दूंगी कम से कम आपको एक एम एल तो इतना अप्लाई करना है, जैसे पाँच से छः बूंद तो कम से कम आप अप्लाई करेंगे तो आपको दूसरे दिन तक भी इनकी फ्रेगरेंस आपके कपड़ों से आएगी। हो सकता है तीसरे दिन भी आपके कपड़ों पे इनकी फ्रेगरेंस आ जाए। काफ़ी ज़्यादा लॉन्जिविटी आपको मिलती है क्योंकि स्ट्रॉन्ग फ्रेगरेंस है और काफ़ी लंबा टिक भी जाती है और प्रोजेक्ट भी काफ़ी अच्छा करती है। अब बात करते हैं मीडियम फ्रेगरेंस के बारे में। मीडियम फ्रेगरेंस आपको ईजीली आठ से दस घंटे अच्छा खासा लॉन्जिविटी दे सकती है। अगर आप इनको ज़्यादा क्वांटिटी में लगाएंगे, जैसे एक एम एल पाँच से छः बूंद, सात बूंद, आठ बूंद, तो ये भी आपको हो सकता है थोड़ी ज़्यादा लॉन्जिविटी दे दें। लेकिन इनमें से कुछ ऐसी है कि छः से सात घंटे टिक पाती है और कुछ ऐसी है कि आपको दस से बारह घंटे निकाल देगी। हो सकता है किसी किसी फ्रेगरेंस की खुशबू आपको दूसरे दिन में आपके कपड़ों से फील हो अगर आप कपड़ों पे लगाते हैं। अब बात करते हैं लाइट फ्रेगरेंस के बारे में। इनकी लॉन्जिविटी इतनी ज़्यादा ख़ास नहीं रहती है, लेकिन जो लोग लाइट फ्रेगरेंस लगाना पसंद करते हैं उनके लिए तो बहुत ही अच्छी फ्रेगरेंसेस है गाइस ये।
इजीली आपके कपड़ों पे पाँच से छः घंटे निकाल देती है। अगर आप आउटडोर में जाते हैं तो पाँच चार से पाँच घंटे तक एक एक डेढ़ घंटा कम हो जाता है। एंड बाकी दूसरी फ्रेगरेंस का भी यही हिसाब रहता है कि अगर आप आउटडोर में लगाते हैं तो लॉन्जिविटी कम हो जाती है, लेकिन इंडोर में अगर आप किसी रूम में बैठे हुए होते हैं तो लॉन्जिविटी ऑटोमेटिकली काफ़ी हद तक बढ़ जाती है, क्योंकि आप किसी रूम में बैठे तो आपको स्वेटिंग और पसीना वगैरह ज़्यादा नहीं आएगा या फिर आपकी बॉडी ज़्यादा हीट नहीं छोड़ेगी तो आपको लॉन्जिविटी ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली ज़्यादा मिल जाएगी। सो गाइस ये थे अलमास कंपनी की तरफ से आने वाले कुछ प्रोडक्ट जो कि बहुत ही अच्छी फ्रेगरेंस देते हैं, काफ़ी अच्छी लॉन्जिविटी देते हैं एंड आपको सिर्फ और सिर्फ साठ रुपये की प्राइस में इजीली मिल जाते हैं। आप किसी भी जगह पर जाके लेंगे तो पचास से साठ रुपये की प्राइस में आराम से आपको ये मिल जाते हैं। तो बहुत अच्छे फ्रेगरेंस है, एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करें। अगर आपका बजट कम है, सौ रुपये के अंदर आपका बजट है तो ज़रूर इन फ्रेगरेंस को आप ट्राई करें। तो गाइस मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।